नमस्वार दोसों आप शवी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शवी उम्मिद करते हैं कि माता लक्षमी के शिर्बाश्य आप शवी बहुत अच्छ होंगी भगवान बोलिनात के शिर्बाश्य आप शवी श्वस्त होंगी दोसों आप शवी को बता दी कि आज शाम के शात बचकर तीश मैट के बाश्य आप शवी के कुणली में तीन बड़े गनहों का बहुती बड़ा चमतकार शुरू होने वाले ही जी हाँ दोसों दोस्तों कहने का तात पर यह है कि आज शाम के पांच बचकर 30 मिट के बाशे आप शबी के शारे दुख धीरे धीरे खत्म होने वाले हैं पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जो महत्वन बात आपको बताने वाले हैं दोस्तों उन्हें आप बिल्कुल ही कान लगा कर शुनिएगा दोस्तों अगर आप इन बातों से चुक गए तो दोस्तों आपके जुनकाल में जो भी कष्ट बहुत शमश्य चल रहे हैं जो भी पिडाएं जो भी शमशें आपके जिवनकाल में पिछले कई वर्षों से चल रहे हैं दोसों उनसे आपको मुक्तीर नहीं मिल पाएगा क्योंको दोसों आप अपने ही हाथों अपने पैर पर कुलाड़ी मार लेंगे जी है दोसों भगवान हमें कोई भी चीज श्राक्षात नहीं देती उन्हें हमारे शामने लाते ही और दोसों उन्हें हम किश्परकार शुवकार करते ही दोसों ये हमारे शोभाव हमारे करमों पर निर्फर करता है दोस्तों आज शाम के 5 बसकर 30 मेर के बाशिट आपको कुछ महत्पुन बात हमाँ बताने वाले हैं आपको कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रखना है कुछ महत्पुन उपाई करना है और दोस्तों कुछ ऐसी गलती है जो कि दोस्तों आप पिछले कईश में से चल रख कर रहे हैं या गलती को भी अब आपको छोड़ना होगा जिया दोस्तों कुल मिला कर कहें तो दोस्तों आज का यह है वीडियो आप शिवी के जिवन काल के लिए और दोस्तों आपकी घर परिवार आने वाले भईश के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा भागी शाली शाबित होने वाली है। इसलिए दोस्तों हम आप शुवी से बस यही निवेदन करेंगी कि अपने जुनकाल के महत्पुन शमय में से थोड़ा शशमय निकाल कर आज के इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक देख ही लिजेगा। वीडियो को प्रारम करते हैं शर्व पर्दम दोस्तों जो भी माता लक्षमी जी के भगवान बोले शुप शंकर जी के सच्चे पिरिभगते हैं। शमाप्त हो जाएंगे। के का लाब नहीं उठा पा रहे हैं। जिनके कार दोस्तों आपको शमयशाओं का शामना कई तरीकेशी करना पड़ता है। और कौन-कौन शेक कारी अब आपको करना चाहिए। थाकि दोस्तों अब आपको दुगनी तरीकेशे वह लाब दे। तो यह दोस्तों बात करते हैं। शुरुआत करते हैं एक बहुत अच्छे ग्यांशी। दोस्तों इन्हें आप बिल्कुल ही ध्यांशी शुनिएगा। दोस्तों यहां ग्यान है इश्वर के उपर बिश्वाश। दोस्तों आप शिवी को बिता दे कि जंगल में एक गर्वती हिरने बच्चे को जर्म देन को थी। वो एकांच जगा की तलाश में घूम रही थी। कि उशे नदी किनारे उंची में घनी घांश दिखी। उशे वो उप्यूक दाशान लगा शिशु को जर्म देने के लिए। वहां पहुंसते ही उशे प्रशाव फिडा शुरू हो गई। और उशी समय आश्मान में घनगोर वर्षा को आतुर हो उठे और विजली कड़कने लगी। उशने दाई तरफ देखा तो एक शिकारी तीर का निशान उश की तरफ कर रहा था। घबरा कर वह दाई ने तरफ जुकी और पीछे की तरफ जुकी तो नदी में जल बहुत था। मादा हिर ने क्या करती वह प्रशव पीडा शे व्याकूल थी। अब क्या होगा? क्या हिर ने जिवित बचेगी? क्या वो अपने शावक को जर्म दे पाएगी? क्या शावक जिवित रहेगा? क्या जंगल की आग शब को जरा देगी? क्या मादा हिर ने शिकारी के तीरशी बस पाएगी? क्या मादा हिर ने भुके शेर्ग का भोजन बनेग वो एक तरफ आक्षे घिरी है और पीछे में नदी है क्या करेगी वो हिरने अपने आपको शुन में छोड़ अपने बच्चे को जर्म देने में लग गई कुदरत का करिश्मा देखिए तीर छेड़ते हुए शिकार की आँखें चुंग्या गई उसका तीर हिरने के पास ये गुजरती शेड़ की आँखों में जाकर लगा शेड़ दहरता हुआ इधर उधर भागने लगा और बारेश शुरू हो गई और जंगल की आग भी बुज़ गई हिरने ने शाव को भी जर्म दे दिया हमारे जीओन में भी कभी कभी कुछे से ही च्छन आते हैं जब हम चारों तरब शीप शमश्याओं से घिरे होते हैं और कोई निर्ले नहीं ले पाते तब शब कुछ नीती के हाथों में शौप कर उतरदाय तो वफिर प्रात्मिक्ता पर ध्यान केंदित करना चाहिए अंततायश अपयश हारजीत जिवन मिर्तियु का अंतिम निर्ले इश्वर करता है हमें उश्पर बिश्वास कर उनके निर्ले का शम्मान करना चाहिए कुछ लोग हमारी शहरना करेंगी कुछ लोग हमारी आलोचना करेंगी दोनों ही मामले में हम भाइदे में हैं एक हमें प्रिरित करेगा और दुसरा हमारी भीतर शुधार लाएगा जी हां दोसों तो दोसों आज का यह फरम ग्यान अगर आपको शमज में आई हो यह इन में सच्चाई लगी हो तो दोसों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर ही किजिएगा और अब आपको ध्यान रखना है ताकि आपके शारी दुक शारी पिडाएं खत्म हो जाए और दोसों कौन-कौनशे छित्रों को लेकर आपके कारी बनने वाले हैं घर के महल में पारे जुन में आपके परतेग छित्र में कौन-कौनशे बदला होने वाले हैं अगवान भोले न दोस्वों, शब्शे पहले आपको बता दी, कि या शाम के 5 बसकर 30 मिल के उप्रांधी, आप शिवे की जुनकाल में माता लक्षमी का आगमन होने वाला है, जिए दोस्वों, और उनके शंकेत आप शिवे की जुनकाल में कुछ यह से होगा, जिसे कि दोस्वों, आपके घर मे चिटियों का आना जाना लगा रहेगा जिहां दोस्तों अगर आपको एशा लगता है एशा अगर आप कहीं देखते हैं तो दोस्तों यकिन मानिये आपके जुनकाल में मानता लक्षमी का शिरबाद आज चुका है शातिशा दोस्तों दुश्यरा जो शंकेत है वहें दोस्तों आपके द्वार पर गाय, बेल या फिर दोस्तों कोई एशे जानवर आए जो कि आकर बेट जाए या फिर आपके द्वार पर ही आकर खड़ा रहे दोस्तों एशे में आपको बश या शंकिर शमझना है कि आपके घर में धनकावाश होने वाला है दोस्तों वह गाय बेल या फि भोजन कराकर ही अपने द्वार से लोटाईएगा दोस्तों इंशे भगवान आपकी जो प्रिक्षा ले रहे हैं दोस्तों में आप शिपल हो जाएंगे दोस्तों हम आप शिपल को बिता दे कि इश्वर से हम जब जूर जाते ही इश्वर की परती जब हमारा शच्चा आश होत एन नहीं ज है जियाँ दोस्तों और सबको शैफल देने वाले होते हैं तो दोस्तों आपकी प्रिक्षा लेती है जियाँ दोस्तों और कई वार ईश्वर कें… धारन करके हमारी दुवार पर आते हैं, आपके दुवार पर आते हैं, जिहां दोस्तों बश आपको विश्चे चीजों को पहचाना है, उनका शमान करना है, और दोस्तों तिसरा जो शंकेत है या श्मे, आप शिवी के जुनकाल में, आपके दाने आँख, जिहां दाने जोंकि दोस्टों आप शिव की जुनकाल में आज शाम के शाम शेही आने वाले हैं। जियां दोस के अपने जुनकाल में कुछ बातों का द्यान रखना है। आप श्माज में आपकी यह श्माज में पिछले श्मे जा चुकी थी, दोस्तों उनमें बढ़तरी होने वाली है, बहुत शारी बेरुजगार यूवक दिन रात अपने शोच में पढ़े रहते हैं, दोस्तों यह श्यवे उन्हें रोजगार मिलने की शमभवना बनने वाली है, धिरहाँ रखना है, जो भगवान का ही भेजा शंकेद होगा, भगवान का ही भेजा दाश होगा, जो आपको लब के ने शीरे की तरफ लेकर जाएंगी, जिए है, दोस्तों बश्य आपको ध्यान नहीं करना है आपको उन्हें लेकर आगे जाना है does它的 स्फों समझकर आपको निर्ले लेना है जिहां को अगर शक्चा व्यक्ति है तो दोस्तों आपकी शोच में आपके दिल दिमाग पर वच्छा जाएगा जिहां दोस्तों इन बातों को ध्यान भखना है शुच समझकल भूस आपको कारी करना है जन दोसं जब भी आप Kinder कल में ढएते हैं था धो दोस्तून उनका शंचे करने की लिए आपको शही चुनाव करना है जने के अह्यमेरäव क्रेव तो दोस्तों आप शिबी का पारिवारिक महाल या श्मी कुष्णमा बनने वाला है जिए दोस्तों और इने बनकरार रखने के लिए आपको कौशी उपाय को भी करना चाहिए दोस्तों आगे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो दोस्तों बिल्कुल ही ध्यान शिय आप अंति तक बने रही एगा श्राथी साथ दोस्तों आप शिबी को बदा दे कि आप शामशे जो घर्हों का निर्बान हुआ है आप शिबी की कुणडली में बहुत यच्शी शिबीयों के शाति आपकी नश्यब को स्यम्खाने वाला है जिएह दोस्तों दोस्तों शबदों में कहें तो दोस्तों यश्मीर चौथ रफा धन आप शबी को प्राप्त होने वाले हैं जीॉ कि आ Goddess दोस्तों और दोस। आपको अपने कर्मों का प्लड़ा हमेशा भारी रखना है जो के हम आपको हर वीडियो में भी यह बात कहते हैं जिहां दोस्तों शाद शाद दोस्तों हम आप शबी को बदा दे कि आज शाम से आप शबी के जुनकाल में आपके जो भी कारे रुके हुए थे जो भी आपके शपने आपसे दूर हो गए थे दोस्तों वे शबी अब आपके करीब आने वा को थेसलिए रह Choi उम्रें भान रहें व्लीटेश्यां, रहनी चीम के अरह करें ! यहीं भी दियान रखोंगतास टाम करेंद है हुप यह भी चAnn रख़ाने खुट टारी इसे और लिगेर हैं, दोसनों इस बात का भी ध्यान आपको नहीं रहता, जी हैं दोसनों, लेकिन दोसनों हमाप्षिभी को बदा दी, कि शर्व परे आप शिबे के जुनकाल में शेहत होगा, दोसनों शेहत अगर आपकी अच्छी रहेगी, तो दोसनों आपकी सोचने की चम्ता बढ़ेगी, आप ह चार्य कारें पाएंगे अपना बेश्ट दें पाएंगे तो ऑप बश इन बातों का ध्यान रखना है ङरत का भी ह्क – कभिभी आपको मांशी श्वास्त को लेकर भी और मांशीक श्वास्त को लेकर दोस्तुंं अगर आप यह बातें शमज गये हैं दोस्तुण आगे हम आपको बता दें कि क् 성공 गलति अब आपको नहीं करनी है और कारियो Bureau की जांस परक्त आपopa बहए जल्दी लोगों पर विश्वास कर लेते हैं लोग आपके अपने है दोस्वं ये बात आपके दिल में आ गए तो दोस्वं फिर आप अपने इन शबी वातों का ध्यालकना है कि दोस्वं आप कई बार देखे होंगे कि जिन पर आप शब से ज़्यादा भरुशा करते ही वही लोग आपको धोगा देते ही जले दोस्वं हर कारिभार की आप जांस परताल जरूर किजेगा दोस्वं ये आपके जिवन का मुल मत्र होगा और मुल धन भी होगा तो दोस्वं आज ये ही अपने कारियों की जांस परक आप खुद से ही करें हर चीजों को आपको देखना है शमजना है फिरी उन कारियों को किशी और को हाथ में देना है जिया दोस्वं दोसरा जो गलती है जो आप लगतार करते हैं दोसरा गलती है कि आप खुद पर कभी-कभी विश्वास खो देते ही जिहां दोसों आपको बिता दी कि कई बार आप शिवी की जनकाल में शमश्या आई है हलांकि दोसों आप शमश्याओं से कभी डरते नहीं है आप इतना शाहत स्री निसान है कि कितने भी वड़ी शमश्या आजाए आप उन्हें शाहत के साथ करते हैं लेकिन दोस्वों कई बार आपके जुनकाल में श्री घरकी जिंदायें और बहर की जिंदायें शायते शायत कारिभार की जिंदायें जब एक शायत आती है तो दूसों, आपके अंदर कही न कही थोड़ा चाभ विश्वास की जोडोड़ है वह तूठने लगती है दोसों, इन से आपका जो मान से किज़ती है वह खराब होने लगती है जिनसे आपको बहुत ज़यदा परिशानी होती है आप बीमार हो जाती हैं शेहत के लिएकर आपकी यशी परिषानियां होती है कि दोसों आप कभी भी कोई अच्छा कारी शोच नहीं पाते हैं तो दोसों अब शी आपको अपने जुनकाल में कभी भी विश्वास को नहीं खोना है कि दोसों हम आप शुबी को पर शौप देते हैं जी हां दोस्तों बश आपको अब यही करना है कि जो भी कारी कर रहे हैं वह शही कर रहे हैं आप अपने अनुशार कीजिएगा लेकिन दोस्तों बिश्वास की डोर को आप कभी भी टूटने मत दिजिएगा दोस्तों इस वर पर भरशार रखकर आप पेशा भी कार किये हैं कि पेशे का अविश्व हुआ किये हैं याने कि दोस्तों पेशा जहां पर नहीं खर्चा करना था दोस्तों आप जाने अन जाने किये हैं दोस्तों बहुत बार आप चाहते हैं कि पेशा हम फिजुल के पेशा खर्चा नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों कुछ दिखाने के लिए आप कुछ ऐसे हद तक गए हैं जिनमें आपका पेशा व्यर्थ के खर्चे हुए हैं दोसों यह बात धर्म शास्त के नुशार बहुत ही गलत है इन्से मालक्षमी रुष्ट हो जाती है और जो भी धन का इज़त नहीं करता दोसों उनके जुनकाल में कभी भी मालक्षमी वास नहीं करता तो दोसों यह बातों का ध्यान रखना है कि धन का वय हमेशा शही शमे पर और शही जगह पर करना चाहिए दोसों इनसे माता लक्षमी का वाश आपशिवे के जुनकाल में होगा और धन की कमी आपको कभी भी नहीं खलेगी जी हाँ दोसों तो दोसों इन बातों को अब आपको ध्यान रखना है शादी शाद दोसों आपको अपने घर परवार में अपने माता पिता बड़े बुजरों का शमान करना है कि दोसों कोई इन्शान कभी भगवान को देख नहीं शकता लेकिन दोसों उनके लिए हर इन्शान के लिए वो भगवान होता है जो उन्हें जन्म देता है जो उन्हें इस दुनिया के बारे में शिखाता है जो उन्हें उनका पहचान दिलाता है दोस्तों हमेशा उनका शमान केजीगा चाहे आपके पास कितना भी धन दोलत कितना भी शंपिति क्यों ना जाए तो दोस्तों इन बातों को आप नहीं भूलन पिछले कईश्यों में बहुत ही बुरा चल रहा है अब अच्छा होने वाला है तो दोस्वों आपको कुछ उपायों को करना चाहिए तो दोस्वों हम आप शिव को बता दें कि हिंग कुछ सब्जियों में हाजमे के लिए परियोग होती है या अपनी एक अलग शीही शुगं को इस घोल में डुबा कर रख दें आधा घंटा तक मोली के धागों को उस घोल में पड़ा रहने दें इसके बाद मोली शुख जाने के बाद उस मोली के धागे की एक बत्ती बना लें इस बत्ती को तील के तेल के दीपक में प्रजवलित करें दोस्वों यह दीपक शनिव काली हर बूरी नजर का नाश होगा और माता लक्षमी आपके घर में परवेश करेंगे जमापत हो जाएंगी जो भी लोग बूरी नजर आपके घर पर रखते हैं दोस्तों कब शरणाश होगा तो बहुत ही महत्पुन खाश उपाय है एक ही उपाय है जो कि आपके शारी बाधाओं शे मुक्ति दिलाएगा तो दोसों इन्हें आप ध्यान शेकेज़ेगा तो दोसों उमीद करते हैं कि आज का यह महत्पुन वीडियो आप शेभी को फशन आया है और दोसों और शेद अगज्याकारे के लिए आप चैनल को जरू वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें धन्यवाद आप शेभी का दिन शुब रहें